Everyone, welcome to commerce lectures. I am neha. आज करेंगे हम class 12 macroeconomics एंड आज का हमारा टॉपिक है components of BOP account में सेकंड वाला पोर्शन है capital account क्या चीज़ होती है। सो, देखो क्या लिखा हुआ है, it records receipts and payments of such transactions which cause an impact on the assets and liability status of a country in relation to the rest of the world. यानी इस अकाउंट में क्या चीज़ रिकॉर्ड की जाती है, क्या लिखा जाता है, रिसीट्स एंड पेमेंट्स। रिसीट्स यानी पैसे आना, पेमेंट यानी पैसे जाना। तो किससे पैसा आता जाता है, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट की बात हो रही है इधर, ठीक है। तो वो सारे ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड लिखा जाएगा इस अकाउंट में, जिनसे कि एसेट्स या लाइबिलिटीज़ जो हैं बढ़ती या घटती हैं हमारे देश की। चाहे एसेट्स बढ़ेंगी चाहे एसेट्स घटेंगी, कुछ भी हो सकता है, लेकिन सिर्फ वही ट्रांजैक्शंस आएगी जिससे एसेट्स और लाइबिलिटीज़ घटेगी या बढ़ेगी। सो देखो इसमें भी आगे दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है, एक है बोरोइंग, एक है फॉरेन इन्वेस्टमेंट। बोरोइंग यानी किसी से मतलब उधार लेना, तो ये दो टाइप की होती है, external commercial borrowing, external assistance. तो पहले वाले की बात करें तो ये जो है मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे अवेलेबल होती है, यानी मार्केट में जो रेट चल रहा होता है इंटरेस्ट का। सेकंड वाले की बात करें तो ये कंसेशनल रेट पे थोड़े कम इंटरेस्ट पे जो है हमें अवेलेबल हो जाती है। Borrowing from rest of the world raises our liability. सबको पता है अगर हम पैसा बोरो करते हैं बाहर किसी भी देश से तो हमारी लाइबिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि वो पैसा एक दिन हमको रिटर्न करना ही है। आगे देखो क्या लिखा है, बोरोइंग की अगर बात की जाए तो वो कैसे रिकॉर्ड की जाती है। अगर capital account of BOP की बात की जाए तो वो क्रेडिट में हम उसे लेकर आते हैं, ठीक है, क्योंकि वो पैसा अपने पास आ रहा है। लेकिन सिर्फ capital account की बात की जाए तो वो डेबिट होएगी वहाँ से। क्यों? Because it causes flow of foreign exchange from our country to the rest of the world. क्योंकि इससे पैसा जो है, फॉरेन एक्सचेंज जो है, जो पैसा है वो हमारे देश से बाहर जाता है, चाहे ब्याज के रूप में हो चाहे प्रिंसिपल अमाउंट हो। नेक्स्ट है फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या है, ठीक है, दो टाइप्स की हैं यहाँ। सबसे पहला है पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। क्या है ये? It is a investment by rest of the world in shares and bonds of domestic companies. ये इन्वेस्टमेंट कौन करता है? रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, यानी बाहर के देश के लोग या कंपनी कोई भी करता है, हमारे देश की कंपनी के शेयर्स वगैरह में पैसा इन्वेस्ट, यानी हमारे देश की कंपनीज के शेयर्स खरीदते हैं। नेक्स्ट है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या चीज़ है? It relates to ownership of enterprises in domestic country by rest of the world. यानी बाहर किसी भी देश की कोई कंपनी या कोई भी इंसान डोमेस्टिक कंट्री यानी हमारे देश में आकर कोई एंटरप्राइज को ख़रीद रहा है या वहाँ कोई एंटरप्राइज शुरू कर रहा है, वो होती है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। एग्जाम्पल है जैसे वॉलमार्ट के स्टोर्स, वॉलमार्ट के स्टोर्स, ठीक है। इस वीडियो ख़त्म।